कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में जेपी नड्डा को सुपुर्द कर दिया जाता है। वही जेपी नड्डा 2020 में पूर्णकालिक अध्यक्ष अध्यक्ष बन जाते हैं और उनका कार्यकाल लगातार चल रहा है। जेपी नड्डा अब केंद्रीय मंत्रिमंडल का हिस्सा है और किसी भी दिन वो अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। अध्यक्ष के चुनाव की तैयारियां शुरू। इसी के आधार पर Bihar में भी बहुत सारी बातें देखने को मिल रही हैं। हम Bihar पर भी चर्चा करते हैं, लेकिन सबसे पहले अगर हम जड़ को देख लें तो निश्चित निश्चित रूप से ये पता चलता है कि ये तना जो है कितना फले फूलेगा और इसमें किस तरह के फल आएंगे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। भीतर की बात लेकर के हाजिर हैं और भीतर की बात में आज एक ऐसी खबर लेकर के आए हैं जो खबर भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ जो एनडीए गठबंधन है और एनडीए गठबंधन के साथ साथ आने वाले जो चुनाव हैं, चाहे वो किसी राज्य के चुनाव हो, Bihar के चुनाव हो या फिर 2029 में फिर से एक बार चुनाव हो, उन सारी चीज़ों को लेकर के अब नई रणनीति और नई रणनीति के साथ भारतीय जनता पार्टी अपनी तैयारियां शुरू कर चुकी है। 2024 के जो चुनाव परिणाम आए हैं उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी भी पूरी तरह से संतुष्ट या खुश नहीं है, तो वहीं RSS का दबाव काफी बढ़ता जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि RSS वो संगठन है जो भारतीय जनता पार्टी को पीछे से बैकअप करती है। उसके रिसर्च और उसके द्वारा तैयार किए गए कैडर जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के लिए एसेट का काम करते हैं। आंख, नाक, कान जो है वो भारतीय जनता पार्टी के RSS को कही जाती है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से या कहा जाए कुछ वर्षों से जिस तरह से चीजें बिखरती नजर आ रही हैं, भारतीय जनता पार्टी का दबाव RSS पर बनता जा रहा है और RSS का दबाव भारतीय जनता पार्टी का जो वर्तमान नेतृत्व है वो नहीं झेल रहा है, उसे सामंजस्य की कमी हो गई है, जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से बैकफुट पे आना पड़ा है। अब जबकि ये चर्चा शुरू हो गई है कि कई राज्यों में चुनाव हैं और जो वर्तमान चुनाव के परिणाम आए हैं लोकसभा के, उन परिणामों से RSS काफी नाराज है। और खास करके जब जेपी नड्डा ने ये बात कह दी कि RSS के बिना भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत सकती है, उसके बाद से RSS काफी नाराज था। RSS लगातार भारतीय जनता पार्टी को उस बच्चे की तरह देखभाल करता रहा है, जहां-जहां कमी महसूस हुई है उंगली पकड़ के चलाता रहा है। लेकिन पिछले 2014 के चुनाव के बाद धीरे-धीरे करके स्थितियां बदलती चली गईं और भारतीय जनता पार्टी को इस बात का एहसास हो गया कि उसे अब किसी के सहारे की जरूरत नहीं है। लेकिन हमने आपको कई बार बताया है कि गठबंधन की राजनीति और गठबंधन की राजनीति में सामंजस्य बिठाना एक बड़ा काम होता है और ये काम भारतीय जनता पार्टी करना तो चाहती है लेकिन कर नहीं पा रही है। इस बार बैसाखी के सहारे ये सरकार बनी है और बैसाखी के सहारे सरकार बनने के बाद चर्चा इस बात को लेकर के होने लगी है कि आगे अब कैसे अपने घटक दलों के साथ सामंजस्य बिठा के रखा जाए और उनके डिमांड ग्रीवांसेस को कैसे पूरा किया जाए और एक माहौल जो है वो बना करके रखा जाए कि ये सरकार पाँच साल तक चले। हालांकि भारतीय जनता पार्टी अपने स्तर से प्रयास कर रही है, लेकिन अब RSS को भरोसा नहीं है। इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी में एक परंपरा रही है, अध्यक्षीय परंपरा। इस अध्यक्षीय परंपरा में आपने देखा होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर के आज जो जेपी नड्डा हैं उन तक एक सिलसिला चलता रहा है और जब जब चुनाव हुए हैं या किसी दूसरे पद पर अध्यक्ष को सुशोभित किया गया है तो उन्होंने अपनी कुर्सी छोड़ी है, चाहे वो अटल बिहारी वाजपेयी की बात कर लीजिए या फिर राजनाथ सिंह की बात कर लीजिए। 2014 में राजनाथ सिंह अध्यक्ष हुआ करते थे और उनके अध्यक्षीय काल में ही देश में नरेंद्र मोदी का पदार्पण हुआ और उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी से पर बिठाया गया। इसके लिए राजनाथ सिंह की मेहनत और उनका जो राजनीतिक कौशल था वो काफी कुछ देखने को मिला। और जैसे ही ये सब कुछ हुआ, राजनाथ सिंह ने केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद तुरंत अपने पद से, अध्यक्ष पद से त्याग किया और अध्यक्ष पद का त्याग करके उन्होंने जब छोड़ा तो उसके बाद से अमित शाह उस पद पर सुशोभित हुए। अमित शाह के नेतृत्व में 2019 का चुनाव लड़ा गया। इस बीच में कई राज्यों में चुनाव हुए, उसमें उनका प्रदर्शन रहा और अमित शाह को जो उत्तर प्रदेश में चुनाव हुए थे और उत्तर प्रदेश में बेहतर प्रदर्शन किया था भारतीय जनता पार्टी ने, 80 में से अधिकांश सीटें जीत करके, 70 से ऊपर सीटें जीत करके आई थी, इसका इनाम उन्हें मिला था और इस इनाम के कारण उन्हें अध्यक्ष भी बनाया गया था। और भारतीय जनता पार्टी में नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी को मिसाल के रूप में भी देखा जाता है। लेकिन वही अमित शाह जब 2019 के चुनाव के बाद मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं, गृह मंत्री बनते हैं, तो उसके बाद से वो पद कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में जेपी नड्डा को सुपुर्द कर दिया जाता है। वही जेपी नड्डा 2020 में पूर्णकालिक अध्यक्ष अध्यक्ष बन जाते हैं और उनका कार्यकाल लगातार चल रहा है। 2024 के चुनाव के बाद जेपी नड्डा अब केंद्रीय मंत्रिमंडल का हिस्सा है और किसी भी दिन वो अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। अध्यक्ष के चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई है। इसी के आधार पर Bihar में भी बहुत सारी बातें देखने को मिल रही हैं। हम Bihar पर भी चर्चा करते हैं, लेकिन सबसे पहले अगर हम जड़ को देख लें तो निश्चित निश्चित रूप से ये पता चलता है कि ये तना जो है कितना फले फूलेगा और इसमें किस तरह के फल आएंगे। इन सारी परिस्थितियों को लेकर के अब RSS और भारतीय जनता पार्टी के बीच में जो 2024 के चुनाव परिणाम आए हैं उसको लेकर के लगातार उठापटक का दौर जारी है। जेपी नड्डा के जिस तरह से बयान आए हैं उस बयान से नाराजगी भी है और मोहन भागवत ने इस पर रिएक्ट भी किया था। अब जबकि संघ ये बात महसूस कर चुका है कि भारतीय जनता पार्टी संघ के बिना कमजोर होगी, तो ऐसी स्थिति में संघ का हस्तक्षेप एक बार फिर से शुरू हो चुका है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि क्या यह हस्तक्षेप जेपी नड्डा, अमित शाह, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह ये बर्दाश्त करेंगे? तो निश्चित रूप से जो वर्तमान परिस्थितियां बनी है उसमें संघ की आवश्यकता महसूस होने लगी है और संघ इसमें कहीं ना कहीं अब हस्तक्षेप करना शुरू भी कर चुका है। मोदी और संघ के बीच में एक सामंजस्य बिठाने की कोशिश भी की जा रही है और इसको लेकर के जब अध्यक्ष के चयन की बात हो रही है तो इसमें कई नाम हैं जो संघ के द्वारा ही सुझाव दिए गए हैं कि इस नाम को, इस व्यक्ति को भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष बनाया जाए। इसमें कई नाम हैं, कुछ नाम तो खुद भारतीय जनता पार्टी ने आगे किया है, जिसमें ऐसे कई नाम हैं जो नरेंद्र मोदी और अमित शाह के डम्मी के रूप में भी काम कर सकते हैं। खैर, इन बातों को लेकर के अब अध्यक्ष बदलने की, अध्यक्ष, नए अध्यक्ष के मनोनयन की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और उस तैयारी को लेकर के ही आपने देखा होगा कि अलग-अलग राज्यों में भी मीटिंग्स चल रही हैं। साथ ही साथ ये भी देखा जा रहा है संघ और भाजपा दोनों के द्वारा कि कई राज्यों में चुनाव है, उन राज्यों को साधने के लिए और जो 2024 का परिणाम आया है उस परिणाम को लड़ने के लिए, यानी परिणाम में जहां-जहां कमियां रह गई उसे पाटने के लिए भी ये प्रयास किए जाएं। अब ऐसी स्थिति में पांच छह नाम हमारे पास हैं जिन नामों की चर्चा चल रही है और भीतर खाने में इस नाम को लेकर के, जिसमें Bihar से भी नाम आ रहे हैं। सबसे पहला नाम जो आ रहा है वो है के लक्ष्मण का। के लक्ष्मण तेलंगाना के प्रभारी रहे हैं और तेलंगाना में उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन भी किया है। इसके अलावा भी इनका बहुत सारी चीज़ों से मतलब रहा है और संघ के साथ-साथ इनका अच्छा रिश्ता भी रहा है। इसके साथ-साथ बात करें तो कहा जाता है कि ये वर्तमान परिस्थिति में नरेंद्र मोदी और अमित शाह के बहुत विश्वास पात्र में गिने जाते हैं। इनका नाम लगातार ऊपर रखा गया है, लेकिन इसके अलावे और भी मजबूत नाम इस लिस्ट में जारी किए गए हैं। इस लिस्ट में सुनील बंसल का भी नाम है, जो राजस्थान उत्तर प्रदेश के संगठन प्रभारी रहे हैं। 2017 में 80% बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में सरकार बनी थी, लेकिन इनके साथ एक सबसे बड़ी समस्या यह है कि इनका योगी आदित्यनाथ के साथ से बेहतर संबंध नहीं है, उनसे 36 का आंकड़ा है। और ऐसी परिस्थिति में एक बात आप समझ लीजिए कि इनके साथ जो स्थितियां रही हैं उसमें पश्चिम बंगाल की बात करें, उड़ीसा की बात करें, तेलंगाना की बात करें, इन सभी के प्रभारी रहे हैं। उड़ीसा में तो इन्होंने सरकार ही बना करके दे दिया भारतीय जनता पार्टी को, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक और राज्य उनके हाथ में मिला और उसका क्रेडिट भी उनको मिला। लेकिन सुनील बंसल की बात अगर करें तो सुनील बंसल के साथ सबसे बड़ी बात यह है कि इनका महाराष्ट्र से संबंध है और महाराष्ट्र में आपको पता है, माफ कीजिएगा, इनका संबंध जो है राजस्थान से रहा है, अन्य राज्यों से रहा है और अब जबकि कई राज्यों में चुनाव है उसको लेकर के भी अब इनकी रणनीति और चूंकि इनका RSS से अच्छा रिश्ता रहा है तो इनके नाम पर बहुत ज्यादा मजबूत चर्चा चल रही है। नाम Bihar से हम जो बात, जो बात कही थी, एक नाम Bihar के प्रभारी विनोद तावड़े का भी है, महाराष्ट्र से आते हैं और महाराष्ट्र में चूंकि विधानसभा के चुनाव होने हैं और महाराष्ट्र में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी पिछड़ी है, हालांकि जोड़ तोड़ करके उसने सरकार बनाया, चलाया भी है और सरकार चल भी रही है, लेकिन इससे संतुष्ट नहीं है भारतीय जनता पार्टी। तो इसके लिए विनोद तावड़े का नाम बहुत ज्यादा मजबूती से लिया जा रहा है। लेकिन इनके साथ साथ दो तीन बातें महत्वपूर्ण है। पहली बात यह कि महाराष्ट्र को लेकर के भारतीय जनता पार्टी का विशेष फोकस है। महाराष्ट्र के साथ गुजरात का संबंध चूंकि अगल बगल में है और महाराष्ट्र और गुजरात के साथ रिश्तों को लेकर के भी बहुत सारी बातें हो रही हैं। महाराष्ट्र में गुजरातियों के सबसे टॉप पर रहने को लेकर के भी बहुत सारी बातें कही जा रही है। तो ऐसी स्थिति और इसको पाटने के लिए जिसी किसी भी तरह से विनोद तावड़े का नाम रखा जा सकता है। लेकिन इस नाम के अलावे, इस मजबूत नाम के अलावे और भी कई नाम हैं जिनमें संजय जोशी का नाम सबसे ज्यादा मुखरता से लिया जा रहा है और संजय जोशी वो शख्स हैं जिस पर सबसे ज्यादा दाव RSS लगाना चाहती है। संजय जोशी को अगर देखा जाए तो संजय जोशी सबसे ज्यादा चौंकाने वाले नाम है भारतीय जनता पार्टी के लिए और भारतीय जनता पार्टी के जो वर्तमान लॉबी है उसके लिए। भाजपा विरोधी गठबंधन से भी ज्यादा संजय बंसल का नाम सुनकर के हाड़ कांपने लगता है भारतीय जनता पार्टी के उच्च पदों पर बैठे हुए लोगों का। संजय बंसल पूर्णतः RSS के कैडर के रूप में जाने जाते हैं और कड़े निर्णय के लिए जाने जाते हैं। कहा तो यह भी जाता है कि कई बार उन्होंने कई सरकारों को चलाने का काम किया है और इनकी संगठन क्षमता बहुत ज्यादा मजबूत है, संगठन पे पकड़ इनकी बहुत मजबूत है और इस बात को लेकर के संगठन में इनकी पैठ को लेकर के ही RSS चाहता है कि इन्हें अध्यक्ष पद दिया जाए, जिससे कि आने वाले जो चुनाव हैं, चाहे वो 2029 के चुनाव हो या अन्य राज्यों में होने वाले चुनाव हो, चाहे चार राज्यों में दिसंबर में चुनाव होने हो या फिर अगले साल Bihar और अन्य राज्यों में चुनाव होने हो, इन सभी को मद्देनजर रखते हुए संगठनिक क्षमता और संगठन मजबूत करने वाले, रखने वाले व्यक्ति के हाथ में दिया जाए। ऐसे में संजय जोशी का नाम सबसे ज्यादा चौंकाने वाला है। इसमें सिर्फ संशय यही है कि भारतीय जनता पार्टी का जो वर्तमान नेतृत्व है वो इस नाम पर स्वीकृति देगा या नहीं देगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी पर RSS का बड़ा दबाव है और भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से टाइट स्क्रू करने के लिए संजय जोशी का नाम रखा जा रहा है, इनका नाम आगे रखा गया। इसके अलावे ओम माथुर का नाम भी आ रहा है। ओम माथुर मोदी के बहुत विश्वास पात्र माने जाते हैं। मोदी के विश्वास पात्रों की एक लिस्ट है जिस लिस्ट में इनका नाम ओम माथुर का बहुत तेजी से आता है। उत्तर Bihar में जिस तरह से आपने देखा होगा कि सरकार बनाने की जो केंद्र में जरूरत महसूस होती है सीटों की, वो पूरा करने में इनकी एक बड़ी भूमिका है। उत्तर भारत को पूरी तरह से मजबूत करने के लिए और जो इस बार सीटें कम हुई है उसे फिर से अपने हाथ में लेने के लिए कई राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, उसको लेकर के एक बड़ा फैसला लेने की बात कही जा रही है। और उसके साथ साथ संजय बंसल, ओ माफ कीजिएगा, ओम माथुर कायस्थ समाज से आते हैं, इसको लेकर के भी कहा जा रहा है कि इन पर ज्यादा फोकस किया जा सकता है, क्योंकि ये नरेंद्र मोदी के बहुत करीबी हैं, उनके विश्वास पात्रों में हैं, इसलिए कोई समस्या नहीं होगी अगर RSS इस पर मुहर लगा देती है, क्योंकि RSS को लेकर के भी कहा जा रहा है कि RSS भी इनके नाम पर विचार कर रही है। वहीं आपको बता दें कि कायस्थ समाज को लेकर के भी इसलिए ज्यादा है कि आपने देखा होगा एक बड़े नेता हैं, Bihar से आते हैं, पटना से आते हैं, रविशंकर प्रसाद, जो लगातार दूसरी बार जीत करके गए हैं, लेकिन उनको किसी मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है, जबकि इससे पहले वो राज, राज्यसभा से थे, मंत्री हुआ करते थे। अब उस उनके जगह पर ओम माथुर को कायस्थों का नेता, हालांकि अगर संख्या बल के हिसाब से देखें तो बहुत बड़ी संख्या नहीं है, लेकिन चूंकि ओम माथुर का संगठनिक क्षमता है, उन पर भरोसा है, विश्वास है और वो काम करने की क्षमता उनमें अधिक है, इसको लेकर के भी कहा जा रहा है। लेकिन इनके आड़े उम्र आ रही है, काफी उम्र हो जाने के कारण इनके नाम पर हो सकता है कि विराम लगे। लेकिन इसके साथ साथ एक चौंकाने वाला और नाम है और वो नाम Bihar से ही है, नाम है राधा मोहन सिंह का। राधा मोहन सिंह मोतिहारी यानी पूर्वी चंपारण से आते हैं, कई बार छह सात बार वो जीत करके गए हैं और इस बार उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है। 2014 में कृषि मंत्री के रूप में उन्होंने काम किया है, संगठनिक क्षमता भी है, RSS के कैडर भी रहे हैं और ऐसी स्थिति में इन पर विचार किया जा सकता है। यानी भारतीय जनता पार्टी के पास जो वर्तमान परिस्थिति है और अध्यक्ष पद को लेकर के, क्योंकि जिस तरह से जैसे ही अध्यक्ष का, राष्ट्रीय अध्यक्ष का चयन होगा, उसके बाद अलग-अलग राज्यों में भी अध्यक्षीय व्यवस्था को और दुरुस्त की जाएगी और अध्यक्ष बदलने की कवायद शुरू हो जाएगी। इस कारण मोदी और शाह की नींद उड़ा दिया है RSS ने। RSS चाहता है कि इस बार जो अध्यक्ष हो वो RSS का हो और RSS के कंट्रोल में भारतीय जनता पार्टी हो। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस पर कितनी सहमति और कितना ज्यादा भरोसा कैसे इस समस्या से निकलती है भारतीय जनता पार्टी और RSS किस तरह से मैनेज करता है। आगे Bihar पर भी हम चर्चा करेंगे। अब Bihar पर चर्चा करेंगे तो बताएंगे कि Bihar में किसे दे दिया जाएगा Bihar का कमान, क्या सम्राट चौधरी कंटिन्यू करेंगे या फिर कोई नया नाम होगा। इंतजार कीजिए, बहुत जल्द हम आपको लेकर के आ रहे हैं Bihar में अध्यक्ष कौन होगा भारतीय जनता पार्टी का।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।